नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपकी इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपने aadhar card के अंदर address कैसे change कर सकते हैं। आपको change करने के लिए मैं एक Link दे दूंगा, उस वेबसाइट पे क्लिक करके, मतलब Link पे क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ जाएगा जो aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पर जो आपको प्रोसेस दिख रहा है ना, ये कुछ नहीं करना है आपको, केवल Link पे क्लिक करना है और यहाँ पर आ जाना है जहाँ लिखा है welcome to my aadhaar. यहाँ पर आने के बाद लॉगिन पे क्लिक करना है और यहाँ पर अपना आधार नंबर यहाँ पे दर्ज करना है, अपना आधार नंबर पूरा दर्ज करना है। उसके बाद जो ये कैप्चा दिख रहा है, इस कैप्चा को यहाँ पे दर्ज करना है, सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है और लॉगिन पे क्लिक करके लॉगिन हो जाना है। आपका ऊपर फोटो नजर आ जाएगा, प्लस आपको यहाँ पर आधार address update पे क्लिक करना है। देखिए address update, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद में अब देखिए, जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं, अब यहाँ पर aadhar card में address update करने के लिए दो ऑप्शन दिए जा रहे हैं, update Aadhaar online and head of family वाला तरीके से। हम पहले वाले ऑप्शन का यूज करेंगे जो है अपडेट आधार online, ठीक है। तो चलिए हम पहले वाले ऑप्शन का यूज करेंगे और हेड ऑफ फैमिली वाला का भी यूज नहीं करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपडेट आधार online वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं, प्रोसेस टू अपडेट आधार नीचे वाले पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आपको address वाले सेक्शन पे कर देना है क्लिक। यहाँ पे ऑप्शन दिया जा रहा है, पहले online होता था लेकिन अब नहीं हो रहा। ये तीनों चीज़ें ऊपर की, नेम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर, पहले online होते थे अब नहीं हो रहे हैं, लेकिन अब address कर सकते हो हालांकि। तो address पे क्लिक कीजिए और जैसे आप address पे क्लिक करते हो, यहाँ पे देखो address पे हमने क्लिक किया। address पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपका जो करेंट डिटेल है, मतलब करेंट address जो aadhar card में मौजूदा है, वो आपको शो कर देगा। बाकी यहाँ पर देखिए अब आपको नया में क्या करवाना है, यहाँ पे सब डिटेल भरनी पड़ेगी। जैसे केयर ऑफ में आप अपने फादर या फिर हस्बैंड का नाम भरिए, जिस भी स्थिति में आप हैं। जैसे महिला है, शादी हो चुकी है तो अपना हस्बैंड का नाम भरेगी, और कोई लड़की है या फिर लड़का है जो भी कुंवारा है तो यहाँ पर अपने पिता का नाम भरेगा। तो उसके बाद अपने एरिया का लैंडमार्क, उसके बाद पिन कोड, ये सब भरना होगा। चलिए हम ये सब भर लेते हैं और जो भी address है आप अपने हिसाब से भर लीजिएगा जो आप चाहते हैं। और आपको डॉक्यूमेंट देना होगा एक प्रूफ, डॉक्यूमेंट प्रूफ। तो यहाँ पर हम डॉक्यूमेंट के रूप में बहुत सारी चीज़ें दे सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर आपको दिखा देते हैं क्या क्या आप दे सकते हो। जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे ना, दिखा देगा इतनी सारी चीज़ें। यहाँ पे नाम लिखा रहा है कि इलेक्ट्रिसिटी का bill, gas connection bill, government ID card, Bhamashah ID card, domicile मतलब निवास प्रमाण पत्र या फिर रेजिडेंट सर्टिफिकेट, जन aadhar card, Indian passport, bank account, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, उसके बाद स्टेटमेंट हो यदि बैंक की, क्रेडिट कार्ड का बिल का स्टेटमेंट हो, किसान फोटोग्राफ पासबुक हो, ऐसे करके बहुत सारी चीज़ें इसमें दी गई है। जो भी चीज़ आपके पास कोई एक हो उसको सिलेक्ट करो और उसका फ़ोटो खींच के आपको यहाँ पे अपलोड करना होता है। जैसे मैंने यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लिया, वोटर आईडी कार्ड भी आप दे सकते हो, ठीक है, वोटर आईडी कार्ड देखो लिखा हुआ है। तो आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट हो ना, उस डॉक्यूमेंट को आप तैयार कर लो और तैयार करके सिलेक्ट करके उसका एक फ़ोटो खींच के यहाँ पे कंटिन्यू टू अपलोड या मैं अपलोड करके उस फोटो को यहाँ पे अपलोड कर दो। ये देखो हरा आ जाएगा, सौ लिखा आ जाएगा। ये मैंने अपलोड कर दिया फोटो। उसके बाद नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद क्या होगा दोस्तों, आपको एक प्रीव्यू दिखाएगा। प्रीव्यू मतलब कि अब आपने जो address डाला है ना नया नया, वो address आपका aadhar card में कैसे लिखा हुआ नजर आएगा वो आपको ऊपर शो कर देगा। तो एक बार आप उसे चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे दो टिक लगाना पड़ेगा बाद में। ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ आ गया, इस प्रकार का address आपका लिखा हुआ आएगा। यदि इसमें भी कोई त्रुटि नजर आ रही हो कि नहीं ये नहीं होना चाहिए, तो आप एडिट update address नीचे ऑप्शन दिया रहा है, पेंसिल का आइकन दिख रहा है, उस पर क्लिक करके ना आप वापस इसे एडिट कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए सब कुछ सही है और जो address है यहाँ पे लिखा हुआ आ गया है, प्लस आपका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो बोलते हैं जिसको, वो भी यहाँ पे लिखा हुआ नज़र आ रहा है। मतलब आगे बढ़ना है, आगे बढ़ने के बाद आपको पचास रुपये का पेमेंट करना होगा। बाकी कहीं और से आप करवाओगे ना तो सौ रुपये ले सकता है वो बंदा। तो यहाँ पर हम पचास रुपये का पेमेंट करते हैं। पचास रुपये का पेमेंट करके यहाँ पे अपना काम क्लियर करते हैं। जैसे हम यहाँ पेमेंट करेंगे दोस्तों, पेमेंट क्लियर हो जाएगा। एंड क्लियर होने के बाद में यहाँ पे देखो मैं पेमेंट करता हूँ, पे एंड यहाँ पे पे टू फिफ्टी रुपीज़ एंड यहाँ पे पेमेंट कंप्लीट करते हैं। पेमेंट कंप्लीट होने के बाद दोस्तों ऑटोमेटिक आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे। रीडायरेक्ट मतलब आप आ जाएंगे इस वेबसाइट पे। देखिए अब यहाँ पे देखो ऑटोमेटिक एस्टिमेटेड टाइम पंद्रह सेकंड में ऑटोमेटिक आपको यहाँ से हटा देगा, अपडेट हो जाएगा, आपने पेमेंट कर दिया। देखो ऊपर लिखा हुआ सक्सेस, आगे लिखा हुआ कि पेमेंट हो गया है, आपको एक रिक्वेस्ट नंबर भी मिल गया। ऊपर देखो एस आर एन नंबर लिखा हुआ, उसी के सहारे आप अपना स्टेटस चेक कर पाओगे कि address change हुआ कि नहीं हुआ। वहाँ से हटने के बाद जब आप थोड़ा नीचे आओगे ना तो यहाँ रिक्वेस्ट लिखा हुआ है, तो रिक्वेस्ट के नीचे देखिए एक ऑप्शन आ गया। अब aadhar update में आपने एक नई रिक्वेस्ट डाल दी है जिसमें वेरिफिकेशन पेज होगा। यहाँ पे तीन स्टेप में सब कुछ काम होता है। आप आकर हमेशा स्टेटस चेक कर लीजिएगा अपने aadhar card का नंबर डाल के। तो दोस्तों यही तरीका जिसके माध्यम से आप अपने aadhar card में address change कर पाते हैं। आपको जानकारी हो वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। कोई भी क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, कन्फ्यूजन हो तो नीचे कमेंट कीजिएगा, हम उसके ऊपर वीडियो लाने की कोशिश करेंगे या फिर आपको रिप्लाई देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा।